मेरे पूरे फेसबुक और यूट्यूब की फैमिली को दीपावली की और धनतेरस की बहुत सारी शुभकामनाएँ। आपके घर में भी ऐसे ही जगमगाहट बनी रहे, हमेशा खुशहाली रहे और आपकी सारी मनोकामना राधा रानी इसी जन्म में पूरी करें। तो जैसा कि आप सबको पता है कि दीपावली आते ही हमारे घर में खुशियाँ छा जाती हैं तो आज आपको मैं खुशी को डबल करने का एक बढ़िया सा तरीका बताऊँगी। आज आपके साथ एक ऐसा DIY शेयर करूँगी जिसको आप अपने घर में कहीं भी रखेंगे ना तो घर की शोभा बढ़ जाएगी, यकीन मानिए। तो बिना देर करे हुए आज का ये वीडियो देखें, लास्ट तक देखें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आप इस तरह का पीस मार्केट से लेने जाएँगे तो आपके हज़ारों रुपए खर्च होंगे। यकीन मानिए इतना सुंदर है, जो लोग भी इसको देखेंगे ना आपसे इसका दूसरा पीस जरूर बनवाएँगे। सबसे अच्छी बात कि आप इसको अपने घर में फ्री की जुगाड़ से बना के तैयार कर सकते हैं। घर में कोई फेस्टिवल है या फिर किसी का बर्थडे है, आपका ही मूड खराब है तो इसको जला के रखिए। यकीन मानिए सच में आपका दिन बन जाएगा, आपकी रात बन जाएगी। इतना सुंदर लगता है कि मैं आपको क्या बताऊं, आप अभी खुद देखिएगा और आप इसको एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन करना चाहूँगी कि आप देश दुनिया के किस कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने शहर या गाँव का नाम ज़रूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको थैंक यू बोल सकूं। और आज का थैंक यू जाता है छोटे लाल नामदेव जी को ललितपुर उत्तर प्रदेश से, और राकेश कुमार जी को उत्तराखंड से, वीरेंद्र सिंह राठौर जी को इंदौर से और गणेश गुप्ता जी को बिहार से। आप सबको फिर से एक बार दिल से धन्यवाद कहूंगी और आज का बहुत अमेजिंग सा वीडियो आपके साथ स्टार्ट करूंगी। तो इसको आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, मैं आपसे वापस कह रही हूँ, इसमें बिल्कुल भी खर्चा नहीं लगता और घर में रखी हुई कुछ चीज़ों से आप बड़े आसानी से इसको बना पाएंगे। वो कौन सी चीज़ें हैं, वो ये हैं, इस तरह के जो हमारे पास छोटे छोटे से जवारे बोने के कलश होते हैं ना, इस तरह के फ्लैट थाली कटोरी जैसे हम लेके आते हैं, बस हमको वही चाहिए। ये मेरे पास पुराने दीपावली के दिए रखे थे और मैं कभी भी दीपावली के दिए नहीं फेंकती हूँ, बहुत सारे कामों में इस्तेमाल करती रहती हूँ। तो ये देखिए कुछ ऐसे दिए थे जो गमले में रखे थे और इसमें से बहुत सारे वो दिए थे जिसमें मैं रेगुलर पूजा पाठ करती रहती हूँ, तो वो सारे दिए आज मैंने इकट्ठे कर लिए हैं। और ये जो आपको छोटी छोटी कलश जैसी परात जैसे तीन दिए दिख रहे हैं ना, ये दो बार के जवारे बोए हैं और एक में मैं दही जमाती थी, तो मैंने ये तीनों प्लेटें ले ली हैं। मिट्टी के बर्तन हैं सारे। यहाँ पे जो पुराने दिए हैं ना, तो इसके लिए मैंने गर्म पानी किया है, क्योंकि मैं कई बार इसमें पूजा कर लेती हूँ तो इसमें तेल या घी के भी निशान हैं, तो यहाँ पे हमको गर्म पानी ही चाहिए। गर्म पानी में मैंने ये सारे दिए पाँच से दस मिनट के लिए डाल के छोड़ दिए। देखिए दस मिनट हो गए हैं, अब हमको दिए को इस तरह से निकालना है।
जो दिए ज़्यादा चिकनाई वाले हैं उनको आप अपने हाथों से अच्छे से रगड़ के साफ कर लें और जो दिए मिट्टी लगे हुए थे वो तो बड़े आसानी से क्लीन ही हो जाएंगे। ये देखिए सारे दिए हमने धो लिए। इसी तरह ये जो हमने बड़े बड़े दिए लिए थे ना, इनको भी इसी पानी में डाल देंगे और इनको भी बहुत अच्छे से क्लीन कर लेंगे। आप चाहें अगर दिए में केवल मिट्टी लगी है तो ठंडे पानी से भी धो सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने अच्छे से साफ कर लिया। ये देखिए एकदम परफेक्ट। यकीन मानिए सच में फ्री का जुगाड़ कभी-कभी इतना काम का होता है ना कि मैं क्या बताऊं। और ये चीज़ें हमको आसानी से मार्केट में मिलती भी नहीं है और अगर मिल भी गई तो ये इतनी कॉस्टली होती हैं कि हमारी जेब ढीली हो जाती है। तो चलिए आज हम इसको घर में बनाएंगे। सारे दिए सूख चुके हैं तो अब मैंने यहाँ पे लिया है एमसील। यहाँ पे मैं चार पैकेट एमसील का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो एक बड़ी वाली एमसील ले सकते हैं। इसमें देखिए ये दो कलर होते हैं, दोनों को हमको अच्छे से मिक्स करना होता है। और एमसील का ज्वाइंट किया हुआ सामान इतना परफेक्ट चिपकता है कि यकीन मानिए ये फेविक्विक से भी ज़्यादा मजबूत होती है, ये जल्दी से टूटती नहीं है और ये सालों साल तक चलती रहती है। तो यहाँ पे मैंने ये जो दिए लिए थे ना, तो एक बड़े साइज़ का दिया लिया, ये अच्छे से एमसील मिक्स करी, थोड़ा सा एमसील लगाई और ये छोटे छोटे दिए इसके ऊपर इस तरह से मैं लगाऊंगी। आप चाहें तो इसकी दूरी अगर समझ में नहीं आ रही तो इस तरह दिया रख के भी देख सकते हैं कि दूसरा दिया कितनी दूर में आएगा, उसी हिसाब से आप एमसील लगाएं। तो ये मैंने तीन दिए लिए हैं, दो दिए मैं बिल्कुल एक तरह से बनाऊंगी और एक दिया थोड़ा सा अलग बनाऊंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह थोड़ा दूरी दूरी में ये दिए चिपका दिए। आप चाहें तो दिए के ऊपर डायरेक्ट एमसील लगा के इस तरह से दिया यहाँ पे असेंबल कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए ये दिए से सजी हुई एक थाली तैयार है और हाथ की तो बैंड बज गई है। आप यहाँ पे ग्लव्स पहन के काम करें, नहीं तो हाथ खराब हो जाते हैं। ये छूट तो आसानी से जाता है। मैं आपको बताऊं एमसील कैसे छूटेगी, आप थोड़ा सा टेलकम पाउडर अपने हाथों में लगा लें, बड़ी आसानी से एमसील छूट जाती है। तो यहाँ पे अब मैंने दूसरा दिया लिया है। देखिए जो दूसरा दिया था इसको भी मैं सेम इसी तरह चिपकाऊंगी, लेकिन ये जो सबसे छोटा वाला दिया था इसको मैं कुछ अलग तरीके से चिपकाऊंगी। ये देखिए इस तरह से हमको छोटे दिए में एमसील लगा लेना है और ये बाहर की तरफ दिया लगाने हैं। आप देख सकते हैं जो मैंने पहले दिए लगाए थे ना वो इस बड़े दिए के ऊपर थे और ये वाले साइड में लगे हैं। ये देखिए बस आप ध्यान देते जाएं, आप भी परफेक्ट बना के तैयार कर पाएंगे। ये देखिए इस तरह से प्रेस करना है और देखते ही देखते मैंने ये सारे दिए में छोटे दिए असेंबल कर दिए और एक घंटे के लिए इनको इसी तरह से छोड़ दिया था। आप देखिए एमसील परफेक्ट सूख गई है, बढ़िया से दिए चिपक गए हैं और ये न्यूज़पेपर भी साथ ही साथ चिपक गया है। तो मैंने न्यूज़पेपर हटाया और ये देखिए इसका कितना मजबूत जोड़ है। ये देखिए ये मैंने दूसरा दिया भी इसी तरह चिपका लिया, तो सारे दिए हमने फिक्स कर लिए। अब यहाँ पे हमको चाहिए पेंट, तो मैंने यहाँ पे लिया है पेंट। पेंट मैंने दो कलर के लिए हैं और दोनों ऑयल पेंट है और उसी के साथ मैंने लिया है तारपीन का तेल और दो ब्रश। देखिए ये जो पेंट होते हैं कई बार हम अपने घर में आयरन के बॉक्स कलर करने के लिए लाते हैं, दरवाज़ा पेंट करने के लिए लाते हैं, ये वही पेंट है और इनका सच में पेंट इतना मज़बूत होता है कि अगर आप इस DIY को जब बनाएँगे और धूप में भी रख देंगे तो ये ख़राब नहीं होते हैं। तो हमने इस तरह से पेंट को अच्छे से मिक्स किया क्योंकि पेंट जमा हुआ है। अब हमने इसमें थोड़ा सा तारपीन का तेल मिक्स किया, ये देखिए। अब हमने ये जो बढ़िया से दिए बना के तैयार किए ना, इनको इस तरह से पेंट करना है। ये देखिए, फटाफट से पेंट हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये हम अभी इसकी पहली कोटिंग कर रहे हैं। हमको यहाँ पे दो से तीन लेयर पेंट करना है। आप देख लें कि इसका कलर बहुत बढ़िया आ जाना चाहिए। तो देखिए, जब मैंने ये पहला लेयर अच्छे से पोत दिया ना, उसके बाद इनका कलर कुछ इस तरह का था। ये देखिए, अभी इसमें ये जो दिए हैं ना, वो ये ट्रांसपेरेंट दिख रहे थे, बहुत अच्छे से इसमें कलर नहीं हुआ। तो मैं इनको छोड़ दूँगी दो से तीन घंटे के लिए। दो तीन घंटे बाद ये जब सूख जाएँगे तो हम इसमें एक लेयर और करेंगे। ये देखिए, अभी ये थोड़े से कम अच्छे लग रहे हैं तो मैं इसमें दूसरी लेयर लगा देती हूँ। ये दो लेयर बाद एकदम परफेक्ट हो जाते हैं और बहुत सुंदर दिखते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया है पीच कलर और गोल्डन कलर। आप अपने पसंद के कोई भी कलर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये जो कॉम्बिनेशन है ये बहुत परफेक्ट होता है। गोल्डन कलर सच में चार चाँद लगा देता है। तो ये देखिए, मैंने दो लेयर कंप्लीट कर दी है और पूरे तीन से चार घंटे के लिए सूखने दिया है। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं या फिर दस से बारह घंटे के लिए, जैसे क्या होगा एकदम परफेक्ट सूख जाएँगे। आप जब इनको उठाएँगे ना तो आपके हाथों में नहीं लगेगा। तो बस ये अच्छे से सूखने के बाद हम अब ये जो दिए हैं ना, इनमें करेंगे गोल्डन कलर। एक बार फिर से पेंट को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें भी हम दो लेयर करेंगे। ये देखिए पहली लेयर है और इसको फिर से हमको दो तीन घंटे छोड़ना है। दो तीन घंटे बाद इसके ऊपर हमको इस तरह से दूसरी लेयर लगानी है। ये देखिए तब जाके एकदम से परफेक्ट गोल्डन कलर दिखाई देने लग जाएँगे। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। और अब हमने इनको भी छोड़ दिया सूखने के लिए। पाँच छः घंटे हो गए और एकदम परफेक्ट सूख गए। जब भी आप पेंट करते हैं तो आपको पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ना पड़ता है, तभी परफेक्ट पेंट सूखता है। और जब आप एमसील लगाते हैं तो आपको एक घंटा के लिए छोड़ना पड़ता है। अगर आप इस DIY को बना रहे हैं तो आपको पूरे दो दिन का टाइम लगेगा, क्योंकि इनको सूखने में भी समय लगता है। तो देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं। आप चाहें तो इनको wallhanging में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सुंदर दिखते हैं। ये देखिए, अब कोई देख के बता ही नहीं सकता कि हमने इनको घर में ही तैयार किया है। अब मेरे पास इस तरह के कुछ मिरर थे, मैंने करवा चौथ की थाली शेयर करी थी आपके साथ, उसके लिए मैं ये मिरर लेके आई थी। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये मिरर बच गए हैं, थोड़ा सा फेविक्विक है। और मेरे पास एक और सीक्रेट चीज़ है, अभी आपको बताऊंगी, वो काफ़ी सस्ती पड़ती है, तो आप चाहें उससे भी चिपका सकते हैं या फिर इस तरह फेविक्विक से इस मिरर को इसमें चिपका सकते हैं। शेप आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी दे दें, जो डिजाइन आपको पसंद हो। देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह की कुछ डिजाइन बनाई है। ये देखिए बड़ी सिंपल है। इस तरह से आप मिरर में फेविक्विक लगाइए और मिरर को इस तरह से चिपकाते जाइए। और फिर आप सब तो देखते ही हैं ऐड कि ये फेविक्विक है, ये तो भाई तोड़ने से भी नहीं टूटता है, बहुत मजबूत पकड़ होती है। ये एक डिजाइन है, दूसरी डिजाइन अभी आपको मैं दिखाऊंगी। और आपको एक बॉटल दिख रही होगी जिससे कि मैं ये मिरर चिपका रही हूँ। इस बॉटल में क्या है और मैं किस चीज़ से मिरर चिपका रही हूँ। हम जब पंचर बनवाते हैं तो आपने देखा होगा साइकिल की शॉप में वो लोग एक गम लगाते हैं जिससे पंचर बनाते हैं। वहीं से आप 10 से 15 रुपए का वो गम अपने बोतल में भरवा के ले आइए और अपने घर में इस तरह की चीज़ें आराम से करिए। मैंने वहीं से दस रुपए की आधी बोतल खरीद ली थी और बस उसी से मैं आराम से इस मिरर को चिपका रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पे आपको ये डिजाइन दिख रही होगी, मैंने ये डिजाइन यहाँ पे बना के तैयार करी। आप अपनी पसंद से कोई भी डिजाइन बना सकते हैं। ये देखिए कितने सुंदर दिख रहे हैं, ये देखिए। और आप जब भी इस मिरर को लगाएंगे तो आपको आधा घंटा के लिए इनको सूखने देना है, तब ये एकदम परफेक्ट चिपक जाते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक डिजाइन ये बनाई थी, दूसरी वो बनाई और तीसरी ये एकदम अलग-अलग डिफरेंट और बहुत ही सुंदर दिखने वाली सारी डिजाइनें बन के तैयार हैं। और ये देखिए, आप इस मिरर में हाथ भी लगाएंगे तब भी ये नहीं निकलेंगे, एकदम परफेक्ट साइन आप देख सकते हैं। तो ये मैंने तीनों पॉट बना के तैयार कर लिए हैं। बाहर से भी मैंने कुछ मिरर लगा दिए थे, ये देखिए मेरे पास रखे थे तो मैंने सोचा इनका भी इस्तेमाल कर लेते हैं। और ये देखिए तीनों एकदम एक दूसरे से अलग पॉट। अब हमको यहाँ पे लेना है एक स्टैंड। मेरे पास ये घड़ा रखने वाला स्टैंड था, मैंने इसको भी पीच कलर से पेंट कर दिया। और इस तरह से हमको इनको असेंबल करना है। बीच में आप कोई ग्लास रख सकते हैं, कोई भी कलश रख सकते हैं। मेरे पास तो एक करवा चौथ के कलश थे, मैंने इनको रख दिया। और इस तरह से एक दूसरे के ऊपर आपको सेट कर देना है। ये देखिए, अब हमको लेना है इस तरह के छोटे-छोटे दिए जो मार्केट में भी आते हैं और घर में भी हम बना सकते हैं। इनको इस तरह से पूरे इस दिए में सेट कर देना है। और ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसमें हमको डालना है पानी और अपने पसंद के कोई भी फ्लावर, कोई भी एसेंस जो भी आप यहाँ पे डालना चाहें वो आप डाल सकते हैं। और ये जो दिए हैं ना, इनको आप जला सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, मैं सच बता रही हूँ, एक बार आप इसको देख लीजिए, आपका दिल ना खुश हो जाए तब आप बताइएगा। ये इतना सुंदर, इतना ब्यूटीफुल लगता है। ये देखिए हो गया ना हमारा घर बैठे एक झूमर तैयार। सच बता रही हूँ, मजा आ जाएगा। आप जब इसको बनाएंगे ना, देखने वाले भी पूछेंगे कि आपने इसको कैसे तैयार किया, और आपका तो दिल खुश होने वाला ही है क्योंकि आपने इसमें मेहनत करी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का यह वीडियो बहुत शानदार लगा होगा, आपको पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर करें। अपना प्यार ऐसे ही देते रहें। जय श्री राधे।